Hello friends, welcome to Solar Gyan and RE news channel. आज का ये जो वीडियो है बेसिकली Renewable Energy के फील्ड में इंडिया और चाइना की क्या पोजीशन है हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। हम कंपेयर करेंगे कि इंडिया के क्या ग्रोथ रहा है ये पिछले दस सालों में और चाइना क्या ग्रोथ रहा है और वर्ल्ड में क्या पोजीशन है इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में। इससे रिलेटेड आप लोगों ने बहुत सारे वीडियो वीडियोस देखे होंगे India_Vs_China, जिसमें सेंसेशन की तरह बताते हैं लोग कि इंडिया ने चाइना को पीछे छोड़ दिया Renewable Energy के फील्ड में, या चाइना बहुत ही आगे है। एक्चुअल पोजीशन कोई नहीं बताता है। तो आज का ये वीडियो है बेसिकली ये उसी के लिए है और आप कंपेयर करके आप एक्चुअल दोनों कंट्रीज़ के पोजीशन को समझ सकते हैं कि, कि Renewable Energy के फील्ड में ये दोनों कहाँ एग्जिस्ट करते हैं और दोनों में क्या कंपेरिजन है। ये ये बेसिकली जिस डेटा पर ये कंपैरिजन दिखाया जा रहा है वो वो इरना एक Abu Dhabi based inter governmental organisation है जो कि Renewable Energy के फील्ड में काम करती है और इंडिया भी इसका मेंबर है। तो इनकी जो रिपोर्ट होती है काफ़ी जेन्युइन मानी जाती है। तो ये जो रिपोर्ट है बेसिकली आयरना की एक है RE स्टैटिस्टिक्स 2021, जिसमें 2011 से लेकर के 2020 तक के कंट्रीज वाइज 239 कंट्रीज हैं, उनके Renewable Energy के फील्ड में क्या इंस्टॉलेशन रहा ईयर वाइज उसमें कवर किया गया है। तो बेसिकली जो डेटा लिया गया वहीं से लिया गया है। अब एक्चुअली जब Renewable Energy की बात करते हैं, टोटल RE की बात करते हैं, तो इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं वो जान लेते हैं, सो that कि जो पूरे Renewable Energy, अगर हम बात करते हैं किसी कंट्रीज़ की RE capacity, Renewable Energy capacity मान लीजिए फिफ्टी गीगावाट है या फिफ्टी पचास हज़ार मेगावाट है, तो इसका मतलब ये है कि उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट हैं, जैसे मेनली हम सोलर और विंड, इनके अलावा और भी कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं तो वो हम जान लेते हैं। तो जो RE के जो कंपोनेंट हैं Renewable Energy के, जैसे फर्स्ट है हाइड्रो पावर। तो हाइड्रो पावर इसमें दो कंपोनेंट लिया हुआ है, renewable hydro power including mixed plant, basically conventional hydro plant होते हैं, प्लस प्योर पंप्ड स्टोरेज, तो दोनों कैपेसिटी को मिलाकर के हाइड्रो पावर की बात की गई है। नेक्स्ट है मेरीन एनर्जी, थर्ड है विंड एनर्जी, जिसमें ऑनशोर और ऑफशोर दोनों टेक्नोलॉजी की बात की गई है। Solar energy, सोलर फोटोवोल्टाइक और कंसंट्रेटेड सोलर पावर दोनों को मिलाकर के सोलर पावर की अगर हम कैपेसिटी बात करते हैं सोलर की दस हज़ार मेगावाट है, तो दोनों टेक्नोलॉजी मिलाकर के बात करते हैं। लेकिन मैक्सिमम जो कैपेसिटी आज की डेट में सोलर फोटोवोल्टाइक के फील्ड में ही है। नेक्स्ट है बायो एनर्जी, ये जो छः कंपोनेंट दिख रहे हैं इनको मिलाकर के बायो एनर्जी की बात है। और नेक्स्ट है जियो थर्मल एनर्जी। तो बेसिकली जो टोटल RE की हम जो बात करते हैं तो इन छः जो कंपोनेंट हैं इनको मिलाकर के टोटल RE की बात होती है।
तो आइए चलते हैं अब इंडिया वर्सेस चाइना के बारे में डिस्कस करने से पहले हम जान लेते हैं कि वर्ल्ड की क्या पोजीशन है, वर्ल्ड की टोटल RE कैपेसिटी क्या है और सोलर और विंड की पोजीशन क्या है। तो अभी आज की डेट में जो दिसंबर बीस हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी तक जो वर्ल्ड की टोटल कैपेसिटी जो इस रिपोर्ट में बताई गई है वो है two seven nine nine gigawatt, दो हज़ार सात सौ निन्यानवे गीगावाट। और एक गीगावाट जो होता है बेसिकली एक हज़ार मेगावाट के बराबर होता है। One gigawatt is equal to one thousand megawatt. तो जो total RE capacity as on date December twenty twenty is two seven nine nine gigawatt, जिसमें उस जो टोटल RE कैपेसिटी है टू सेवन नाइन उसमें हाइड्रो की कैपेसिटी है one three three one point eight gigawatt और विंड कैपेसिटी है total seven thirty three point two gigawatt और सोलर की कैपेसिटी है seven one three point nine seven gigawatt. तो ये total RE capacity plus other components हैं वर्ल्ड वाइड। अब हम बात करते हैं दोनों कंट्रीज़ के बीच पे कंपेयर करते हैं कि टोटल RE की कैपेसिटी में दिसंबर 2020 में RE कैपेसिटी में क्या कंपेरिजन है। तो अब आइए टेबल देखते हैं। इस टेबल में बेसिकली आप देख रहे हैं कि फर्स्ट जो कॉलम है उसमें जिसमें टेक्नोलॉजी की बात की गई किस कंपोनेंट में है। अब और इसमें मैंने तीन ही कंपोनेंट लिया है बेसिकली, हाइड्रो पावर, विंड और सोलर। तो जो और अदर जो कंपोनेंट हैं वो बहुत ज़्यादा इसमें इफ़ेक्टिव नहीं है, उनकी कैपेसिटी काफ़ी कम है। मेजर यही तीनों कंपोनेंट जो है जो RE को कवर करते हैं। तो एक तो जो फर्स्ट, उसके बाद जो है वर्ल्ड में वर्ल्ड वाइड दिया गया कि कैपेसिटी कितनी है, उसमें इंडिया की कैपेसिटी कितनी है और चाइना की कैपेसिटी कितनी है, वर्ल्ड का कितना शेयर इंडिया और चाइना के पास में और वर्ल्ड वाइड क्या पोजीशन है इंडिया और चाइना की। तो सबसे पहले हम आते हैं हाइड्रो पावर की। तो हाइड्रो पावर की जो कैपेसिटी है पूरे वर्ल्ड की वो है एक हज़ार तीन सौ इकतीस, one three three one point eight gigawatt, जिसमें इंडिया की कैपेसिटी है फिफ्टी पॉइंट सिक्स गीगावाट और चाइना की कैपेसिटी है three seventy point one gigawatt. आप देख सकते हैं चाइना की कैपेसिटी कितनी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा है। और ये करीब करीब हम देख सकते हैं कि सिक्स या सेवन टाइम्स, हाँ सेवन टाइम्स चाइना की कैपेसिटी हाइड्रो में। और पूरे अगर वर्ल्ड वाइड शेयर की बात करते हैं तो इंडिया जो है पूरे वर्ल्ड का three point eight percent share जो है इंडिया के पास में है हाइड्रो पावर के टर्म्स में, और चाइना के पास है twenty seven point seven percent, मतलब वन फोर्थ से ज़्यादा, ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा, वन फोर्थ से ज़्यादा चाइना के पास हाइड्रो की कैपेसिटी है। और अगर हम पोजीशन की बात करते हैं तो इंडिया सिक्स्थ पोजीशन पे है पूरे वर्ल्ड में हाइड्रो कैपेसिटी के टर्म्स में, और फर्स्ट नंबर पे है चाइना आपका हाइड्रो पावर की कैपेसिटी में। तो फर्स्ट पोजीशन पर चाइना है, सेकेंड सिक्स पोजीशन पे इंडिया है। इसी तरीके से हम विंड की बात करते हैं तो टोटल विंड की capacity world wide seven thirty three point two gigawatt है, जिसमें इंडिया की कैपेसिटी thirty eight point five six gigawatt है और चाइना की कैपेसिटी two eighty one point nine है, करीब करीब टू एटी टू गीगावाट के आसपास है। और इंडिया की जो शेयर है, जो पूरे वर्ल्ड का शेयर है इंडिया के पास विंड के टर्म्स में, वो 5.3 परसेंट है और चाइना का 38.5 परसेंट है, 38.5 percent, more than one third capacity wind की चाइना में है।
और इंडिया की जो thirty eight thirty eight gigawatt की कैपेसिटी है इसके साथ वो फोर्थ पोजीशन पे है वर्ल्ड वाइड और फर्स्ट पोजीशन पर चाइना ही है आपके विंड विंड के टर्म्स में भी। और हम नेक्स्ट आते हैं सोलर पे। सोलर में जो पूरे वर्ल्ड की कैपेसिटी है ये करीब करीब सात सौ चौदह मेगावाट है seven one three point nine seven gigawatt sorry megawatt नहीं गीगावाट। और एक्चुअली इसमें जो भी मैंने वैल्यू ले रखी है ये टोटल सारी वैल्यू गीगावाट के टर्म्स में थोड़ा फिगर कम दिखाने के लिए। और रिपोर्ट में मेनली मेगावाट के टर्म्स में बात किया हुआ है। बट गीगावाट के टर्म्स में लेने मतलब कि फिगर थोड़ा सा कम हो गया और थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग ईजी रहेगी। और मैं आपको फिर दोबारा बता दूँ, एक हज़ार मेगावाट जो होता है वन गीगावाट के बराबर होता है। तो आइए SolareEnergy की बात करते हैं। तो सोलर जो है पूरे वर्ल्ड में अभी जो टोटल कैपेसिटी इंस्टॉल्ड है वर्ल्ड वाइड वो है सात सौ तेरह point nine seven seven one three point nine seven gigawatt, जिसमें इंडिया की कैपेसिटी आपकी thirty nine point two gigawatt है। आ, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर एक और क्लेरिफाई कर दूँ, जो इंडिया में जो कैपेसिटी ली जाती है बेसिकली हम लोग कैलेंडर फाइनेंशियल ईयर से लेते हैं, मतलब मार्च टू मार्च लेते हैं फिगर। बट ये जो वर्ल्ड वाइड ये जो कैपेसिटी इस रिपोर्ट में बात की गई है ये कैपेसिटी कैलेंडर ईयर में लिया गया है, तो मतलब अप टू दिसंबर। तो ये टोटल जो फिगर की बात करें अप टू दिसंबर 2020 तक का फिगर है ये। तो SolareEnergy जो इंडिया की जो कैपेसिटी है अप टू दिसंबर 2020 वो है 39.2 गीगावाट और चाइना के 254.35 गीगावाट। मतलब यहाँ भी देख सकते हैं कितनी कैपेसिटी है, करीब करीब छः से सात गुना इंडिया का है। और पूरे अगर शेयर की बात करते हैं वर्ल्ड का कितना शेयर इंडिया और चाइना के पास में, तो 5.5% शेयर जो सोलर सोलर का शेयर जो है इंडिया के पास में, और चाइना के पास 35.6%। यहाँ भी जो more than one third capacity पूरे वर्ल्ड की चाइना के पास अभी इंस्टॉल्ड है। और इंडिया की पोजीशन पूरे वर्ल्ड में फिफ्थ पोजीशन है सोलर के टर्म्स में, और चाइना की एज यूजुअल फर्स्ट पोजीशन ही है सोलर के टर्म्स में भी। अब इन सारी कैपेसिटी को मिला लेते हैं और टोटल RE की बात करते हैं तो पूरे वर्ल्ड की जो कैपेसिटी है RE Renewable Energy का two seven eight nine nine gigawatt है, जिसमें इंडिया के पास वन थर्टी फोर गीगावाट है और चाइना eight ninety four point eight gigawatt position के साथ नंबर वन पर बना हुआ है पूरे RE के फील्ड में। Not not RE, her technology में भी नंबर वन पे बना हुआ है, आप देख सकते हैं हाइड्रो, विंड और सोलर में भी। और अगर टोटल अगर शेयर की बात करते हैं, पूरे वर्ल्ड का शेयर की बात करते हैं, तो इंडिया के पास 4.8% पूरे वर्ल्ड का RE का इंस्टॉलेशन इंडिया में है और थर्टी टू परसेंट चाइना के पास में है। देख सकते हैं करीब करीब वन थर्ड टोटल वर्ल्ड का RE चाइना के पास इंस्टॉल्ड है। और वर्ल्ड वाइड अगर पोजीशन की बात करते हैं तो फोर्थ पोजीशन पे RE के इंस्टॉलेशन में इंडिया फोर्थ पोजीशन पे है वर्ल्ड में और चाइना फर्स्ट पोजीशन पे है। RE के लिए थोड़ा सा मैं आपको और एक, एक यहाँ पर क्लेरिफाई कर दूँ, इंडिया में जो अगर हम हाइड्रो की बात करते हैं तो पहले स्मॉल हाइड्रो को ही इंडिया में Renewable Energy के फील्ड में कंसिडर किया जाता था, लार्ज हाइड्रो को कंसिडर नहीं किया जाता था। बट एक्चुअली मार्च 2019 में मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने एक नोटिफिकेशन निकाल करके सारे हाइड्रो पावर प्लांट्स को including large hydro power plants को RE में कंसीडर किया गया है। अभी हम जो यहाँ टोटल RE की बात करते हैं तो इसमें इंक्लूडिंग लार्ज हाइड्रो भी है, इस रिपोर्ट में लार्ज हाइड्रो को भी कंसीडर किया गया है इंक्लूडिंग RE. लेकिन अगर हम केवल कंट्री स्पेसिफिक अब अगर हम अब केवल इंडिया में बात करते हैं तो अभी हम जो ministry, ministry of new and जो Renewable Energy है वो टोटल RE का जो Renewable Energy का जो फिगर देती है वो स्मॉल हाइड्रो को कंसीडर करती है। Less than 25 megawatt considered as a small hydro power plant जो RE में कंसीडर किया जाता है, और मोर देन 25 जो होता है मेगावाट के हाइड्रो प्लांट होते हैं वो लार्ज हाइड्रो में होते हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में आते हैं। तो ये तो ओवरऑल बेसिकली दिसंबर 2020 तक RE की क्या पोजीशन है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चाइना हर आ, हर सेक्टर में हाइड्रो हो या विंड हो या सोलर हो या टोटल RE हो, हर सेक्टर में फर्स्ट पोजीशन पर बना हुआ है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट दो मतलब 2011 में क्या पोजीशन थी इन कंट्री की, अब उसमें हम लोग बात करते हैं, देखते हैं। और 11 से 2020 तक में ईयर वाइज क्या कैपेसिटी एडिशन रहा हम उस पर भी जाएंगे। हम देख सकते हैं कि ईयरली कितना कैपेसिटी ऐड होता गया। तो अब आइए चलते हैं 2011 में क्या पोजीशन है। तो 2011 में आप भी देख सकते हैं कि जो उस समय सेम वैसे ही कंपोनेंट वाइज अगर बात करते हैं तो हाइड्रो पावर जो था पूरे वर्ल्ड में 1056.7 गीगावाट था, जिसमें इंडिया 42.4 गीगावाट था और चाइना जो है 232.9 गीगावाट था। तो इंडिया के पोजीशन फोर्थ पोजीशन थी, नहीं सॉरी शेयर जो परसेंटेज शेयर अगर इंडिया की बात करते हैं पूरे वर्ल्ड का जो शेयर था 4% इंडिया के पास था 2011 में, और चाइना के पास 22% था। हालांकि उस समय काफ़ी ज़्यादा था हाइड्रो पावर में भी, और 22% के साथ चाइना फर्स्ट पोजीशन पर था और सेवेंथ पोजीशन पर इंडिया था हाइड्रो पावर कैपेसिटी में। विंड की अगर बात करते हैं तो विंड में उस समय 2011 में जो टोटल कैपेसिटी थी बेसिकली 220 गीगावाट थी, 220 गीगावाट, जिसमें इंडिया की कैपेसिटी थी 16.18 गीगावाट और चाइना की थी 46.35 गीगावाट। और जो परसेंटेज शेयर अगर वर्ल्ड के परसेंटेज शेयर की बात करते हैं तो 7.4% इंडिया के पास था विंड में और 21% चाइना के पास था। वन फिफ्थ उस समय भी चाइना के पास था विंड विंड एनर्जी के टर्म्स में बात करते हैं तो। और world wide position fifth position थी इंडिया की विंड में, और चाइना की फर्स्ट पोजीशन थी विंड में उस समय 2011 में भी। सोलर्स की बात करते हैं तो सोलर में हम देखते हैं इंडिया और चाइना उस समय बहुत अच्छी पोजीशन नहीं थी, इंडिया तो बिल्कुल भी पोजीशन नहीं था। टोटल उस समय जो कैपेसिटी इंस्टॉल थी 2011 में सोलर के फील्ड में 73.745 गीगावाट, जिसमें इंडिया की इंस्टॉलेशन थी केवल 0.566 गीगावाट, मतलब पाँच सौ छाछठ मेगावाट। और चाइना की जो कैपेसिटी थी उस समय 3.108 गीगावाट थी और 0.8% शेयर ही केवल इंडिया के पास था 2011 में।
आप देख सकते हैं। और चाइना के पास 4.2 परसेंट था उस समय। जो 2011 में जो मेजर सोलर इंस्टॉलेशन तो मैक्सिमम यूरोपियन कंट्रीज में थे, जर्मनी, इटली, ये सब लीड लिए हुए थे उसमें सोलर इंस्टॉलेशन के टर्म्स में। यूएसए भी था। और वर्ल्ड वाइड अगर पोजीशन की बात करते हैं इंडिया की 2011 में तो कोई पोजीशन नहीं थी और चाइना सिक्स पोजीशन पे था। देखिए चाइना सिक्स, और अभी क्या आज की डेट में देख रहे हैं मोर देन वन थर्ड जो सोलर की कैपेसिटी है वो चाइना के पास में है। और कितना एग्रेसिवली इधर पिछले नौ दस सालों में चाइना ने ऐड किया है, आप इसे इस फिगर से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। और 2011 में अगर टोटल RE की बात करते हैं, Renewable Energy की बात करते हैं, तो टोटल RE जो थी one three two nine point eight gigawatt थी 2011 में, जिसमें इंडिया के पास 58 गीगावाट था और चाइना के पास 267.8 गीगावाट। और परसेंटेज ऑफ शेयर था वर्ल्ड का इंडिया के पास 4.36 परसेंट और चाइना 20.14 परसेंट, तो वन फिफ्थ RE जो है चाइना के पास था। और वर्ल्ड वाइड पोजीशन की अगर बात करते हैं तो इंडिया सिक्स पोजीशन पे था 2011 में, और अभी चाइना जो है फर्स्ट पोजीशन पे है, फर्स्ट पोजीशन पे था। तो ओवरऑल बेसिकली 2011 का पिक्चर मैंने इसलिए दिया है कि 2011 इज़ ए रेफरेंस लेवल। 2011 से अभी 2020 तक में क्या जर्नी रही इन दोनों कंट्री की, उसके बारे में हम अभी हम नेक्स्ट आएंगे कि क्या और ईयर वाइज क्या कैपेसिटी एडिशन रहा, वो भी हम देखते हैं। तो अभी हम बात करते हैं 2011 से 2020 में अभी क्यूमुलेटिव फिगर की बात करते हैं तो टोटल कितनी कैपेसिटी ऐड हुई। तो 2011 से लेकर के 2020 तक में अगर हम बात करते हैं तो हाइड्रो पावर टोटल जो लगा 275 गीगावाट लगा, जिसमें इंडिया का इस नौ सालों में इंडिया का आठ इंडिया ने आठ गीगावाट लगाया और चाइना ने 137 गीगावाट लगाया हाइड्रो पावर में। और अगर जो कैपेसिटी इंस्टॉल हुई इस नौ सालों में 2011 से 2020 के बीच में, उसका इंडिया का शेयर रहा हाइड्रो पावर में थ्री परसेंट और चाइना का forty nine point nine percent, fifty percent. आप सोच लीजिए पिछले नौ दस सालों में जो भी हाइड्रो पावर कैपेसिटी ऐड हुई फिफ्टी परसेंट चाइना में ऐड हुआ। और केवल और केवल अगर हम केवल 2020 की बात करते हैं, 2020 में चाइना में 12.12 गीगावाट कैपेसिटी हुई और इससे करस्पॉन्डिंग इंडिया में देख सकते हैं पॉइंट सिक्स सिक्स गीगावाट, मतलब 660 मेगावाट के आसपास इंडिया में ऐड हुई। विंड की अगर बात करते हैं तो 2011 से 2020 में टोटल विंड की जो कैपेसिटी लगी वो 513 गीगावाट लगी, फाइव वन थ्री गीगावाट, जिसमें इंडिया की इंडिया में लगा 22 गीगावाट और चाइना में लगा 236 गीगावाट, 236 गीगावाट। इसमें भी जो कैपेसिटी लगी उसका फोर पॉइंट फोर परसेंट इंडिया में लगा और उसका forty nine point nine percent मतलब 46 परसेंट जो कैपेसिटी 2011 से 2020 में लगी उसका केवल और केवल चाइना में लगा। और केवल हम 2020 की बात करें तो 20 में ही केवल चाइना में 72 गीगावाट लगा और इंडिया में केवल 1.1 गीगावाट लगा। और हम आपको यहाँ पर ये भी अपडेट कर दें कि जो इंडिया का जो 175 गीगावाट का जो टारगेट है 2022 तक का, दिसंबर 22 तक का टारगेट है ना हमारा इंडिया का, उसमें 175 गीगावाट में 60 गीगावाट विंड का है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चाइना ने अकेले 2020 में ही 72 गीगावाट इसने विंड लगा दी।
सोलर की बात करते हैं तो 2011 से लेकर के 2020 तक टोटल सोलर की कैपेसिटी ऐड हुई 640 गीगावाट, जिसमें इंडिया में कैपेसिटी ऐड हुई thirty eight point six three percent gigawatt, जो कि पूरे जो का सिक्स परसेंट शेयर है जो कैपेसिटी एडिशन का। और चाइना में two fifty one point two four gigawatt, यहाँ भी फोर्टी परसेंट कैपेसिटी चाइना में ही लग गई, जो कैपेसिटी ऐड हुई 2011 से लेकर 2020 तक फोर्टी परसेंट उसका चाइना में ही लगा। और केवल और केवल 2020 में चाइना में 49.35 गीगावाट लगा और इंडिया में 4.1 गीगावाट लगा। अगर हम टोटल RE के टर्म्स में बात करते हैं तो टोटल RE में जो है 2011 से लेकर के 2020 तक जो टोटल कैपेसिटी लगी RE की, वो लगी 1469.2 गीगावाट। इसके अंदर इंडिया में लगाया 76 गीगावाट और चाइना ने 627 गीगावाट। और परसेंटेज की टर्म्स में बात करें तो जो कैपेसिटी लगी उसका 5.2 परसेंट इंडिया में लगा और 42.7 परसेंट चाइना में लगा, 42.7 परसेंट। तो आप सोच सकते हैं कि अगर Renewable Energy को केवल ड्राइव किया है तो वो है चाइना। ये पिछले 8-9 सालों में एक तरह से जो Renewable Energy का जो ड्राइव है कि सोलर इंस्टॉलेशन, विंड और हाइड्रो तो कैपेसिटी उतना करस्पॉन्डिंग ज़्यादा लगा नहीं, तो इन दोनों सेक्टरों में जो ड्राइव है, जो इंडस्ट्री में जो बूम आई, जो एक मार्केट में डिमांड क्रिएट हुआ, जो अवेयरनेस आई, तो उसमें चाइना का बहुत ही बड़ा रोल है। तो ये तो बेसिकली आप देख सकते हैं कि 2011 से 2020 में कितनी कैपेसिटी ऐड हुई और उसका क्या परसेंटेज रहा। अब हम ईयर वाइज बात करते हैं, तो अब आइए हम देखते हैं कि ईयर वाइज क्या RE की कैपेसिटी रही 2012 से लेकर के, मतलब 2011 से 2020 का फिगर था, तो 2012 में इंडिविजुअल ईयर वाइज कितनी कैपेसिटी लगी। और अब देख सकते हैं यहाँ पर टोटल RE कैपेसिटी में अगर इंडिया की बात करते हैं तो 2012 में इंडिया में लगा 2.4 गीगावाट और चाइना में लगा 34 गीगावाट। 2013 में थ्री, थ्री गीगावाट के आसपास लगा इंडिया में और चाइना में 57 गीगावाट। सेम वैसे 2014 में 8 गीगावाट के आसपास लगा इंडिया में और चाइना में 55 गीगावाट। 2015 में 6.6 गीगावाट और चाइना में 64.45 गीगावाट। आप इसी तरह से फिगर 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 तक में देख सकते हैं। 2020 में अकेले चाइना में 136 गीगावाट लगा और इंडिया में कितना लगा 5.9, करीब करीब 6 गीगावाट। तो अगर हम एब्सोल्यूट टर्म्स में बात करते हैं, पोजीशन ठीक है, वर्ल्ड वाइड पोजीशन हम टॉप 5 में आते हैं, लेकिन अगर एब्सोल्यूट टर्म्स में बात करते हैं तो इंडिया बहुत ही पीछे रहा कैपेसिटी एडिशन में। हालांकि अगर हम टोटल RE मिक्स की बात करते हैं तो ठीक है, इंडिया भी टोटल अगर पावर जनरेशन में और में RE Renewable Energy का जो कंपोजिशन है वो ठीक है, कंपेरेटिवली पेस सही है, क्योंकि पावर कंजम्पशन जो है, टोटल इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है चाइना में बहुत ज़्यादा है इन कंपेरिजन टू इंडिया। तो उस, लेकिन अगर हम एब्सोल्यूट टर्म्स में बात करते हैं तो चाइना में, चाइना ने अकेले ड्राइव किया पूरे वर्ल्ड को RE के फील्ड में, खासकर सोलर और विंड में।
तो ये तो आपका RE के लिए रहा। नेक्स्ट हम हाइड्रो की बात करते हैं। तो हाइड्रो में आप देख सकते हैं 2012 में जो हम लगा 0.6 गीगावाट लगा तो चाइना में 16.49 गीगावाट लगा। आप आप देखिए ईयर वाइज जो कैपेसिटी कहीं भी लगी इंडिया में तो कहीं भी एवरेज आप देख रहे हैं तो 1.2, 1.6, 1.8, 0.5 इस इस रेंज में रहा। और चाइना में क्या कैपेसिटी लगी आपकी 2012 में 16 के गीगावाट, 2013 में 30.917 गीगावाट, 2014 में 24.42 गीगावाट, 14.6 ये कैपेसिटी 2013 में सबसे ज़्यादा लगी, फिर धीरे धीरे घटता गया। और 2020 में अगर हम बात करते हैं 12.12 गीगावाट लगा आपका हाइड्रो में और इंडिया में 0.47 गीगावाट लगा। तो आप इस चार्ट से देख सकते हैं कि इंडिया और चाइना में ईयर वाइज कैपेसिटी कितनी लगी। नेक्स्ट है विंड की कैपेसिटी की हम बात करते हैं। जो जो पिछले आठ नौ सालों में, दस सालों में जो RE के एनर्जी, RE में जो ड्राइव जिसने किया है वो है सोलर और विंड। तो अगर हम विंड की बात करते हैं तो विंड में आप देख सकते हैं कि 2012 में इंडिया में केवल कैपेसिटी लगी विंड में 1.12 गीगावाट, तो चाइना में 15 गीगावाट लगा है। 2013 में 1.12 तो चाइना में लगा है आपका 15 गीगावाट। 2014 की बात करते हैं तो फोर यहाँ पर ज़्यादा लगी इंडिया के, मान लीजिए फोर गीगावाट, तो चाइना में लगा 20 गीगावाट। 2015 में 2.6 गीगावाट, तो चाइना में 34 गीगावाट। 2016 3.6 गीगावाट लगा तो इंडिया में लगा 17, सॉरी चाइना में लगा 17.469 गीगावाट। सेम वैसे ही आप फिगर देखते हैं 2017, 2018, 2019, तो चाइना में कहीं भी कैपेसिटी आपकी 15 गीगावाट, 20 गीगावाट, 34 गीगावाट इससे इसी रेंज में रहा। और 2020 में अकेले विंड की कैपेसिटी चाइना में 72 गीगावाट, 72 गीगावाट अकेले चाइना में लगा, जहाँ की इंडिया में लगा 1.054 गीगावाट। आप देख सकते हैं यहाँ पर 70 टाइम्स ज़्यादा इंडिया में, चाइना में लगा आपका 2020 में। अगर हम सोलर की बात करते हैं तो आप सोलर पर देख लीजिए, यहाँ पर भी सेम वैसे ही ट्रेंड रहा। सोलर में इंडिया का ग्राफ बढ़ता गया। इधर 2012 में इंडिया में लगा जो zero point four one six मतलब चार सौ मेगावाट के आसपास लगा, तो चाइना में लगा थ्री पॉइंट सिक्स गीगावाट। दो हज़ार तेरह में भी सेम वैसे ही zero point five one seven gigawatt में पाँच सौ मेगावाट के आसपास लगा दो हज़ार तेरह में इंडिया में, तो चाइना में लगे ग्यारह गीगावाट मतलब ग्यारह हज़ार मेगावाट। दो हज़ार चौदह में लगा two point one seven four gigawatt, तो चाइना में लगा ten point six four gigawatt. Same वैसे ही इंडिया की सबसे अच्छी पोजीशन अगर हम बात कर सकते हैं 2018 में लगा है 9.2 गीगावाट और चाइना में लगा 44 गीगावाट, 44.46 गीगावाट मतलब चौवालीस हज़ार मेगावाट। 2019 में 7.7 गीगावाट इंडिया में लगा और चाइना में लगा 29.79 गीगावाट। 2020 की हम बात करते हैं, 2020 में चाइना में अप्रॉक्सीमेटली 50 गीगावाट लगा, 49.359 गीगावाट, और चाइना इंडिया में लगा 4.12 गीगावाट। तो यहाँ भी ऐसे देख सकते हैं एब्सोल्यूट टर्म्स में चाइना बहुत ही आगे है इंडिया से।
और ठीक है मतलब RE का शेयर इंडिया में भी बढ़ता जा रहा है और हर हर कंट्री का अपना अपना टारगेट होता है, सोशियो इकोनॉमिक पोजीशन होती है, उस हिसाब से कंट्री डिसाइड करती है टारगेट और कैपेसिटी लगती है। तो ये तो बेसिकली रहा सोलर कैपेसिटी एडिशन के टर्म्स में। अब हम बात बात करते हैं percentage RE share of electricity. इसका मतलब क्या है, अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है तो बेसिकली दो कंपोनेंट होते हैं। एक तो है कन्वेंशनल पावर प्लांट के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, जैसे कि coal, lignite, oil and gas के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, जिसमें मेजॉरिटी कोल ही होता है। दूसरा RE सोर्स के थ्रू, जैसे कि सोलर, विंड और हाइब्रिड, सोलर सोलर विंड और हाइड्रो पावर प्लांट होते हैं। तो इन टोटल पावर जनरेशन में Renewable Energy सोर्सेज का कितना परसेंटेज रहा, ये बेसिकली ये ग्राफ बता रहा है ये। तो 2011 में चाइना का जो शेयर था 25.2 परसेंट था और इंडिया का 24.4 परसेंट था। 2012 में वैसे ही करीब करीब सेम ही रहा। इंडिया का बल्कि 2013 में थोड़ा सा स्लाइटली घट गया, 22.5 परसेंट रहा और चाइना का रहा 28.5 परसेंट। चाइना का ग्राफ स्लाइटली बढ़ता गया है, आप देख सकते हैं। इसका रीजन ये है कि हर साल उसकी कैपेसिटी, जो RE की कैपेसिटी है, Renewable Energy की कैपेसिटी है, वो बढ़ती गई। और इंडिया का जो है बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं हुआ, 24.4 परसेंट से लेकर के 2020 तक 30.9 परसेंट आया है। और लेकिन चाइना का 25.2 परसेंट से जो 2020 तक का है 40.6 परसेंट हो गया RE का शेयर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में। तो ये तो बेसिकली क्या था कि इंस्टॉलेशन Renewable Energy के फील्ड में कैपेसिटी कितनी इंस्टॉल्ड हुई कंट्री में, वो एक कंपैरिजन रहा। ये स्लाइड बस मैं आप लोग इसलिए लेके आया कि थोड़ा सा मैन्युफैक्चरिंग साइड से भी अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि RE में हम कहाँ एग्जिस्ट करते हैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में। तो केवल मैंने अभी सोलर कंपोनेंट को यहाँ पर चूज किया है मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो ये आप देख सकते हैं इंडिया और चाइना में। तो सोलर के लिए मैं थोड़ा सा आपको अपडेट कर दूँ। सोलर मैन्युफैक्चरिंग जो पैनल बनता है, सोलर पैनल जो बनता है, बेसिकली उसके चार स्टेजेज होते हैं। सैंड से पॉलीसिलिकॉन बनाने का एक स्टेज होता है। सैंड मतलब सिलिका जो होता है, रॉ सिलिका। रॉ सिलिका से हम पॉलीसिलिकॉन बनाते हैं, इसको स्टेज वन बोलते हैं। पॉलीसिलिकॉन से हम वेफर बनाते हैं, ये इसको हम स्टेज टू बोलते हैं। फिर वेफर से हम लोग सेल बनाते हैं, स्टेज थ्री बोलते हैं। और फिर सेल से हम मॉड्यूल असेंबल करते हैं, इसको स्टेज फोर बोलते हैं। तो अगर हम इंडिया की बात करें चारों स्टेजेज में, तो मतलब रॉ सिलिका से लेकर के पैनल तक बनाने का चार स्टेजेस में डिवाइड किया गया है। तो इन तो जो पीछे वाला जो होता है पॉलीसिलिकॉन और वेफर, इसको बैकवर्ड इंटीग्रेशन बोलते हैं। तो इंडिया में ये जो दो स्टेजेस तो है ही नहीं मैन्युफैक्चरिंग में, कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो अब पॉलीसिलिकॉन मतलब रॉ सिलिका से पॉलीसिलिकॉन बनाने का भी हमारे पास अभी कोई मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी नहीं है, और पॉलीसिलिकॉन से वेफर बनाने की भी कोई मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी इंडिया में नहीं है। इंडिया के पास केवल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है वेफर से सेल बनाने की और सेल से मॉड्यूल असेंबली की। तो जो सेल की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी इंडिया के पास करीब करीब थ्री गीगावाट के आसपास है, और मॉड्यूल की जो असेंबली लाइन है वो टेन गीगावाट के आसपास। ये भी फुली ऑपरेशनल कैपेसिटी नहीं है।
अब हम चाइना की बात करते हैं तो चाइना में तो एक्चुअली मैंने एब्सोल्यूट टर्म्स में नहीं लिखा है। आप देख सकते हैं कि ग्लोबल परसेंट, ग्लोबल पूरे वर्ल्ड का कितना परसेंटेज चाइना के पास में है। तो पॉलीसिलिकॉन की जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है चाइना में, पूरे वर्ल्ड का 67% चाइना के पास है, 67% पॉलीसिलिकॉन में, जिसमें इंडिया के पास तो पॉलीसिलिकॉन इंडस्ट्री है ही नहीं। वेफर की बात करते हैं, वेफर में 97%, 97% of the global capacity situated in China. तो आप देख सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग में इंडिया तो कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करता चाइना के सामने में। सेल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी की हम लोग बात करते हैं, जो वेफर से सेल बनाते हैं, तो 79% of the global capacity installed in China. और मॉड्यूल में बात करते हैं 71%, पूरे ग्लोबल का 71% जो मॉड्यूल लाइन है वो चाइना में इंस्टॉल्ड है। और आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग में तो चाइना ऐसा नहीं है कि सोलर पैनल के मैन्युफैक्चरिंग में ही आगे है। हम सभी को पता है कि चाइना हर सेक्टर के मैन्युफैक्चरिंग में आगे है, तो उसके बहुत सारे रीजन्स भी हैं। केवल अगर हम सोलर की बात करते हैं इंडिया और चाइना में स्पेसिफिक, तो उसके बहुत सारे रीजन्स ये हैं कि एक तो इकोनॉमी ऑफ स्केल चाइना में बहुत ज़्यादा है, दूसरा गवर्नमेंट का सपोर्ट भी वहाँ पर ज़्यादा है, थर्ड ये है कि वहाँ की इंडस्ट्री आर एन डी में एक्सपेंडिचर भी काफ़ी करते हैं, जो उनके जो पैनल अभी आज के डेट में हाईली एफिशिएंट भी हैं, पावर आउटेज उनके ज़्यादा हैं और ये पूरे वर्ल्ड में डोमिनेट कर रहे हैं। सोचिए कि अब इतने डोमिनेट करते हैं कि चाइना, यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज भी इनके सामने एग्जिस्ट नहीं करते हैं मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में। 2010 में चाइना के पास केवल मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी 10 गीगावाट थी, जो आज की डेट में बढ़ करके 106 गीगावाट हो गया। ये 2019 तक का फिगर है, उसके बाद भी कुछ कैपेसिटी लगी होगी। और हम केवल इंडिविजुअल कंपनीज की बात करते हैं चाइना में, तो देखिए इंडिया की जो टोटल मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग लाइन है 10 गीगावाट है। अगर हम चाइना की बात करते हैं कंपनीज की, तो एक कंपनी के पास भी 25, 25 टू 30 गीगावाट की लाइन है। मतलब चाइना पूरे इंडिया की इंस्टॉल कैपेसिटी से भी 3 टाइम्स ज़्यादा एक कंपनी के पास में है। तो यहाँ मैंने लिस्ट दिया हुआ, आप देखिए Chinese company Longi 30 gigawatt module line है, 30 गीगावाट, तीस हज़ार मेगावाट लोंगी केवल अकेले बनाती है। Jinko 25 gigawatt, Trina 21.5 gigawatt, J solar 15 gigawatt, Canadian solar 14 gigawatt, Reensen 12.6 gigawatt, Hanwha 10.6 gigawatt, Suntech 10 gigawatt. तो आप देखिए एक कंपनी के पास, एक कंपनी के पास ही 10 गीगावाट से ज़्यादा लाइन, ज़्यादा कैपेसिटी है। और हम अगर इंडियन कंपनी की बात करते हैं तो वारी जो है मॉड्यूल लाइन वारी के पास 2 गीगावाट की कैपेसिटी है। और जो वारी जो है केवल मॉड्यूल लाइन में है 2 गीगावाट, सेल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी नहीं है, और उससे वाला तो बैकवर्ड इंटीग्रेशन तो किसी के पास नहीं है। अदानी के पास 1.5 गीगावाट है मॉड्यूल लाइन, सेल लाइन भी 1.2 गीगावाट है। विक्रम के पास 1 गीगावाट है मॉड्यूल लाइन और सेल लाइन नहीं है, ये अभी इंस्टॉल कर रहा है, अभी लगा रहे हैं, प्रोसेस में है। इसी तरीके से गोल्डी, रेनेसिस, एमबी और टाटा के पास भी कैपेसिटी है, लेकिन बहुत ही कम है। तो आप, आप इसी से कंपेयर कर सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग में भी हम चाइना के सामने एग्जिस्ट नहीं करते हैं।
और बहुत ही आगे है चाइना मैन्युफैक्चरिंग लाइन में। और अभी आज की डेट में इंडिया में जो सोलर इंस्टॉलेशन हो रही है उसमें पैनल जो है 80 परसेंट चाइना से इंपोर्ट किया जाता है, 80 परसेंट। उसके बहुत सारे रीजन हैं। एक तो उनकी कॉस्टिंग भी कम है, पैनल भी सस्ते हैं, एफिशिएंट भी हैं। इंडियन जो पैनल, जो इंडियन पैनल हैं उनके कंपेरेटिव कंपेरेटिवली एफिशिएंट भी हैं, एफिशिएंसी भी उनकी ज़्यादा है, पावर आउटेज भी ज़्यादा है। तो बहुत सारे रीजन हैं, तो इसलिए लोग प्रीफर करते हैं कि चाइना से इंपोर्ट करें। हालांकि अब इंडियन मैन्युफैक्चरर्स भी रैंप अप कर रहे हैं अपनी कैपेसिटी को, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी काफ़ी कुछ प्रमोट कर रही है इंडियन मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए। अभी एक जस्ट उसने एक स्कीम भी लॉन्च किया है मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए, प्लस बहुत सारे स्कीम्स भी चला रही है। उसमें जो पैनल्स लगेंगे वो डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट, मतलब डोमेस्टिकली मेड होने चाहिए सोलर सेल्स और मॉड्यूल। तो इंडिया भी प्रमोट कर रही है, लेकिन बहुत ही अभी भी मतलब हम काफ़ी लैग कर रहे हैं और गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी सपोर्ट होना चाहिए, तभी हम मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं। तो ये तो बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग को लेकर रहा। और इसी के सीरीज में अभी तो ये India_Vs_China की बात मैंने की है, इसी के सीरीज में बहुत सारे वीडियोस और भी मैं लेके आऊँगा। India_Vs_USA क्या पोजीशन है, India_Vs_Britain क्या पोजीशन है, India_Vs_European Union क्या पोजीशन है, ब्राज़ील क्या पोजीशन है। तो होप दोस्तों तो मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो। और मैंने एक्चुअली आपके सामने इस टाइप से वीडियो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा कि एक्चुअल एब्सोल्यूट टर्म्स में बताया जाए। लोग सेंसेशन लेकर के बताते हैं कि इंडिया और चाइना के जो सब्जेक्ट ऐसा है कि लोग सेंसेशन बना के बनाते हैं। तो मेरा कहीं भी टारगेट ये नहीं था कि सेंसेशन बना के बताया जाए, जस्ट एक ट्रू पिक्चर देना था कि एक्चुअल क्या पोजीशन है इंडिया और चाइना की। तो, तो होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड करिए। Thank you. जय हिंद।